पेरिस की संधि अंग्रेज एवं फ्रांसीसियों के बीच सत्रह में हुई। इस संधि के द्वारा तृतीय कर्नाटक युद्ध का अंत हुआ। इस संधि की शर्तों के अनुसार अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों की भारत में जीती गई सारी फैक्ट्रियाँ लौटा दी, पर अब फ्रांसीसी अपनी फैक्ट्रियों की किलेबंदी नहीं कर सकते थे और ना ही वहाँ सैनिक रख सकते थे। प्रथम कर्नाटक युद्ध 1746 से 48 के बीच। कारण था ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकारी युद्ध। कौन सा संधि हुआ? एक सलाह सैपल संधि, जो 1748 में हुआ। इस युद्ध में फ्रांसीसी की विजय हुई। इसमें डुप्लो की महत्वाकांक्षा बढ़ गई। द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से लेकर चौवन तक। कारण था हैदराबाद तथा कर्नाटक के आंतरिक मामले में विवाद। पांडिचेरी की संधि सत्रह सौ चौवन में हुई द्वितीय कर्नाटक युद्ध में। अंग्रेज एवं फ्रांसीसी ने भारतीय राजाओं एवं नवाबों के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप न करने का वादा किया। तृतीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह के बीच। कारण बना सप्तवर्षीय युद्ध से प्रभावित। कौन सी संधि? पेरिस की संधि सत्रह में। परिणाम निकला 1760 ईस्वी में वांडीवाश के युद्ध में इंग्लिश कंपनी ने फ्रांसीसियों को निर्णायक रूप से पराजित किया। राजा राम की मृत्यु के बाद देवेंद्रनाथ टैगोर ने ब्रह्म समाज की गतिविधियों को जारी रखा और अठारह में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की। पूना समझौता 26 सितंबर 1932 को गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ, जिसमें मदन मोहन मालवीय तथा राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के का महत्वपूर्ण भूमिका रहा। सांप्रदायिक पंजाट के विरुद्ध गांधी जी ने यरवदा जेल में 20 सितंबर 1932 को आमरण अनशन शुरू कर दिया। मदन मोहन मालवीय, राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रयासों से महात्मा गांधी व भीमराव अंबेडकर के बीच 26 सितंबर 1932 को पूना समझौता हुआ। इस समझौते के अंतर्गत प्रांतीय विधान मंडलों में दलित वर्ग के लिए इकहत्तर की जगह एक सौ सैंतालीस एक सौ सैंतालीस सीटें कर दी गई और केंद्रीय विधानमंडल में दलित वर्ग के लिए अठारह प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई। पूना समझौता के तहत विधानमंडल में दलित वर्ग के लिए एक सौ सैंतालीस सीट आरक्षित की गई और केंद्रीय विधानमंडल में 18 प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई। काराकोरो, काराकोरम श्रेणी को एशिया की रीढ़ कहा जाता है। इस श्रेणी में भारत का सर्वोच्च पर्वत चोटी केटू या गॉडविन ऑस्टिन जो छियासी ग्यारह मीटर स्थित है। गॉडविन ऑस्टिन पर्वत को गौरी नंदा पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर में ट्रांस हिमालय से इंडो संगपो सचर जोन या हिंज लाइन के द्वारा अलग होती है। इसके अंतर्गत ट्रांस हिमालय के अंतर्गत काराकोरम, लद्दाख, ज़ांस्कर एवं कैलाश पर्वत श्रेणियाँ आती हैं। विश्व की सर्वाधिक तीव्र ढाल वाली चोटी राकापोशी लद्दाख श्रेणी में स्थित है। जुक्कू घाटी यह नागालैंड में कोहिमा से लगभग 30 किमी की दूरी पर स्थित है। मलाना घाटी यह हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में प्रसिद्ध है। स्पीति घाटी बौद्ध का प्रसिद्ध ताबो मठ स्पीति घाटी में अवस्थित है। कुल्लू घाटी यह धौलाधर एवं पीर पंजाल श्रेणी के मध्य अवस्थित है, इसे देवताओं की घाटी कहा जाता है। थुथांग घाटी जो सिक्किम राज्य में गंगटोक से लगभग एक सौ उनचास किमी दूरी पर स्थित है। थुथांग घाटी को हॉट स्प्रिंग के नाम से भी जाना जाता है। ब्यास नदी को विपाशा भी कहते हैं। यह रोहतांग दर्रे के निकट ब्यास कुंड से निकलती है और पंजाब के मैदान में प्रवेश करती है, जहां हरिके के पास सतलज नदी में मिल जाती है। ब्यास नदी पर मंडी नगर स्थित है तथा पोंग व हरिके बांध ब्यास नदी पर परियोजना है। हरिके बैराज का के पास से भारत की सबसे लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर निकलती है। नर्मदा की सहायक नदी बंजर, तवा, सरकुंडी, हिरन तथा नर्मदा पर अंकलेश्वर, जबलपुर और रायगढ़ नगर बसा हुआ है। नर्मदा नदी पर महेश्वर बांध, इंदिरा गांधी सागर बांध, अंकलेश्वर बांध और सरदार सरोवर बांध स्थित है। तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा वर्षा सर शरदकालीन वर्षा जो उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है, जो जनवरी फरवरी के बीच यह 2.6 परसेंट वर्षा होती है। तमिलनाडु पश्चिमी घाट के पर्वत वृक्ष छाया क्षेत्र में पड़ता है। यहाँ दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा काफ़ी कम वर्षा होती है। शरद ऋतु को मानसून परिवर्तन का काल कहा जाता है।
दक्षिण पश्चिम मानसून जून से सितंबर तिहत्तर पॉइंट सेवन परसेंट वर्षा होता है इससे। कावेरी नदी पर मेट्टूर बाँध है तथा कावेरी पर श्रीरंगपत्तनम तथा तिरुचिरापल्ली नगर अवस्थित है। ताती पाका तेल परिशोधनालय आंध्र प्रदेश में स्थित है। शून्यकाल प्रश्नकाल के बाद शुरू होता है। यह पहले बारह से एक के बीच में चलता था, अब वर्तमान में यह एक बजे से दो बजे तक चलता है। संसदीय प्रक्रिया में यह भारत की देन है। शून्यकाल उन्नीस सौ बासठ से जारी है। यह अनौपचारिक साधन है जिसमें संसद सदस्य बिना पूर्व सूचना के मामले उठा सकता है। शून्यकाल के दौरान सदस्य अभिलंबनीय महत्व के मामलों को उठाते हैं तथा उस पर तुरंत कार्रवाई चाहते हैं। 2011 जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक शहरी जन जनसंख्या महाराष्ट्र में है, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद तमिलनाडु में है। कच्छ का रण भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। इसका क्षेत्रफल बारह हज़ार चार सौ चौवन किलोमीटर है। मन्नार की खाड़ी का क्षेत्रफल दस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है, जो दूसरा सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। भारत का पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र नीलगिरी है, जो उन्नीस सौ छियासी में राज्य तमिलनाडु, केरल व कर्नाटक में स्थित है। यह पचपन बीस किलोमीटर है। भारत का सबसे छोटा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र डिब्रू सैखोवा है, जो सात सौ पैंसठ किलोमीटर है। कच्छ के रण 2008 में यूनेस्को में घोषित हुआ। भारत में भेड़ पालन मुख्यतः पठारी एवं पहाड़ी क्षेत्र में किया जाता है। आंध्र प्रदेश में देश की 40 परसेंट भेड़ पाई जाती है। भेड़ औसतन एक भेड़ से एक से डेढ़ किलोग्राम ऊन प्रति वर्ष प्राप्त किया जाता है। दूध देने वाली भेड़ कुक्का लोही, मांस हेतु भेड़ जलौनी और हसन। ऊन हेतु मारवाड़ी, भादरवाल, जलौनी, बीकानेरी। भारतीय संविधान में तीन तरह से संशोधन करने की प्रक्रिया है। पहला, साधारण बहुमत द्वारा। इसके अंतर्गत राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति मिलने पर नए राज्यों का निर्माण, राज्य के क्षेत्र सीमा और नाम परिवर्तन आदि से संबंधित विधेयक संसद के साधारण बहुमत द्वारा पारित होने पर कानून बन जाता है। दूसरा है दो तिहाई बहुमत द्वारा। इस संशोधन प्रक्रिया में संसद के प्रत्येक सदन में सदस्यों की सदस्यों की कुल संख्या का बहुमत तथा उस सदन में उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होती है। तीसरा, दो तिहाई बहुमत तथा राज्य विधानमंडलों की स्वीकृति द्वारा। इस प्रक्रिया में संशोधन करने के लिए संसद के दो तिहाई बहुमत के साथ साथ कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों की स्वीकृति आवश्यक होती है। एक बार में संसदीय अनुमोदन के उपरांत छः माह के लिए राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। इसे आगे बढ़ाने के लिए संसदीय अनुमोदन आवश्यक है। इस तरह अधिकतम तीन वर्षों तक राष्ट्रपति शासन प्रभावी रह सकता है। वित्तीय आपात का समय छः माह से अधिक नहीं रह सकता और संसद द्वारा अनुमोदन होने के बाद अधिकतम एक वर्ष तक रहता है। संविधान के भाग दस में अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र जो अनुच्छेद 244 से लेकर 244 क तक है। ग्यारह में संघ राज्य के बीच संबंध जो 245 से दो तक है। भाग बारह में वित्त, संपत्ति, संविदाएँ और वाद है जो अनुच्छेद दो से लेकर तीन सौ के क तक है। और सात भाग सात में पहली अनुसूची के भाग ख के राज्य जो दो सौ अड़तीस निरसित अनुच्छेद हैं। और नौ के क में नगरपालिकाएँ हैं और नौ के ख में सहकारी समितियाँ हैं। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को हटाने का कार्य संसद के दोनों सदनों के समाबोधन पर भी हटाया जा सकेगा, यानी इसे हटाने की प्रक्रिया उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान होगी। इसकी पदावधि ग्रहण करने की तिथि से छः वर्ष होगी। लेकिन यदि यह पूर्व पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेता है तो वह अवकाश ग्रहण कर लेगा। नियंत्रक महालेखा परीक्षा सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है। यह संचित निधि से किए गए सभी व्यय विधि के अधीन हुए हैं, यह इस बात की संपिरक्षा करता है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति या राज्यपाल के निवेदन पर किसी अन्य प्राधिकरण के लेखाओं की भी लेखा परीक्षा करता है, जैसे स्थानीय निकायों निकायों की लेखा परीक्षा। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति को तीन लेखा परीक्षा प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है। पहला, विनियोग विनियोग लेखाओं पर, दूसरा, वित्त लेखाओं पर, तीसरा, सरकारी उपक्रम लेखाओं पर। नोट में देखेंगे, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा संसद की लोक लेखा समिति के गाइड, मित्र एवं मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। वर्ष उन्नीस सौ छियासी में गठित एल एम सिंघवी समिति की सिफारिशों के आधार पर तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन, अशोक मेहता समिति उन्नीस सौ सतहत्तर, पी बी राय समिति उन्नीस सौ पचासी। वर्तमान में राज्यसभा में कुल 245 सदस्य हैं। इसमें 233 निर्वाचित होते हैं एवं 12 सदस्य, बारह मनोनीत सदस्य हैं, जिसको राष्ट्रपति मनोनीत करता है। 233 निर्वाचित सदस्यों में दो सौ उनतीस राज्यों से हैं तथा चार केंद्र शासित प्रदेश से हैं। वर्तमान में लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या 545 है, जिसमें से राज्यों से 530 और संघ राज्य क्षेत्र से तेरह है और अन्य भारतीय सदस्य जो है दो हैं। नोट में देखेंगे, लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है, जिसमें से 530 सदस्य सदस्य राज्यों के द्वारा और 20 सदस्य संघ राज्य क्षेत्रों के द्वारा। राज्य सूची में वर्तमान में इकसठ विषय हैं, जिसमें शांति और व्यवस्था, पुलिस, जेल, स्थानीय शासन जिसको पंचायती राज भी कहते हैं, कृषि, जन स्वास्थ्य, राज्य के अंदर होने वाला व्यापार, न्याय विभाग आदि आता है। समवर्ती सूची में वर्तमान में बावन विषय है। इसके अंतर्गत दीवानी और फौजदारी, कानून एवं प्रक्रिया, विवाह तथा तलाक, शिक्षा, आर्थिक नियोजन, बिजली, समाचार पत्र और श्रमिक संघ, वन आदि आते हैं। ग्राम पंचायत की बैठक मुखिया द्वारा निश्चित तिथि एवं समय पर ग्राम पंचायत कार्यालय में दो माह में कम से कम एक बार आयोजित किया जाना अनिवार्य है। ग्राम पंचायत के बैठक के लिए गणपूर्ति सदस्य की कुल संख्या आधी यानी पचास परसेंट होनी चाहिए। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र का विद्यमान होना जरूरी है। इसमें कुछ लक्षण राज अर्थव्यवस्था के मौजूद होते हैं तो कुछ लक्षण पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के, यानी सहकारी एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व होता है। द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद उपनिवेशे उपनिवेशवाद के चंगुल से निकले दुनिया के कई देशों ने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया। मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाने वाले देश भारत, मलेशिया और इंडोनेशिया हैं, शामिल हैं। केन्स केन्स ने सुझाव दिया था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को समाजवादी अर्थव्यवस्था की ओर कदम बढ़ाना चाहिए, जबकि प्रोलांज ने कहा था कि समाजवादी अर्थव्यवस्था को पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की ओर कदम बढ़ाना चाहिए। बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें ना तो निर्यात और ना ही आयात होता है, यानी ऐसी अर्थव्यवस्था का शेष विश्व से कोई संबंध नहीं होता। भारत में राष्ट्रीय आय के आंकड़े वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से इकतीस मार्च पर आधारित है। भारत में सांख्यिकी विभाग के अंतर्गत केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, जिसकी स्थापना मई उन्नीस सौ इक्यावन में की गई, राष्ट्रीय आय के आकलन एवं प्रकाशन के लिए उत्तरदायी है। साइमन कुजनेट्स को राष्ट्रीय आय लेखांकन का जन्मदाता माना जाता है, जिस जिन्हें इसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला। राष्ट्रीय आय को देखते हैं। किसी भी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष के दौरान उत्पादित अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं का मूल्य राष्ट्रीय आय कहलाता है। भारत में राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय की गणना का प्रथम प्रयास दादा भाई नौरोजी ने वर्ष अठारह सौ सड़सठ अड़सठ के बीच किया था। नौरोजी के आकलन के अनुसार वर्ष अठारह सौ अड़सठ में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये थी। एफ सिरास ने वर्ष उन्नीस सौ ग्यारह में प्रति व्यक्ति आय उनचास रुपया बताया। वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ जारी करता है।
कृष्ण क्रांति पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है। एक अखिल भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेडिंग पोर्टल जो कृषि से संबंधित उपजों के लिए एक एकीकृत राष्ट्रीय बाजार का निर्माण करता है तो वह ई नाम है। स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई? तो यह 1948 में की गई। श्रम गहन उद्योगों में अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। यह रेंज ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के केप यॉर्क प्रायद्वीप के दक्षिण में तस्मानिया द्वीप तक विस्तृत है। रीगा लतविया की राजधानी है। लिथुआनिया की राजधानी विलियस। लिथुआनिया भू अवशेषी देश नहीं है। यह बाल्टिक सागर से अपनी सीमा साझा करता है। यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। इसकी स्थापना 1946 में की गई थी। यूनिसेफ के वर्तमान में कार्यकारी निदेशक हेनरिटा एच फोर जो अमेरिका के हैं। और यूनेस्को के महानिदेशक आद्रे अंजोले जो फ्रांस के हैं। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना अठारह में हेनरी डुनेट के द्वारा जिनेवा में की गई। Walker Cup, Ryder Cup, Dunhill Cup, Prince of Wales Cup इत्यादि गोल्फ से संबंधित है।